दोस्तों ये है Lysatone Plus Syrup. आज के वीडियो में हम इसी Lysatone Plus Syrup के बारे में जानेंगे पूरी जानकारी, जैसे ये Lysatone Plus Syrup में इंग्रेडिएंट क्या है, Lysatone Plus Syrup का इंग्रेडिएंट कैसे काम करता है, Lysatone Plus कब और क्यों लिया जा सकता है, इसे डॉक्टर कब और क्यों सजेस्ट करते हैं, इसके फ़ायदे क्या क्या है और Lysatone Plus Syrup लेने पर इसका क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, ये सब जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यहाँ मैं आपको बता दूं, मैं ऐसी कोई भी दवा या ऐसी कोई भी सिरप या टॉनिक लेने की सलाह नहीं देता हूँ। मेरा मकसद, मेरा उद्देश्य आपको सिर्फ जानकारी देने का है। ऐसी कोई भी दवा या ऐसी कोई भी सप्लीमेंट टॉनिक लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। So hi guys, welcome back to my channel, this is Aamir and you watching health care and medicine. दोस्तों Lysatone Plus Syrup के जानकारी के लिए आइए सबसे पहले जानते हैं इस Lysatone Plus Syrup में कौन-कौन से इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया गया है, इसमें कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स मौजूद है, कौन-कौन से विटामिन्स इसमें मौजूद है। दोस्तों लाइसाटोन में लाइसिन है जो एक Amino Acid है, इसके अलावा इसमें पायरिडॉक्सिन है, नियासिनामाइड है, साइनोकोबालामिन है, डी पैंथेनॉल है और जिंक है। आइए सबसे पहले जानते हैं लाइसिन के बारे में। लाइसिन के बारे में जानें तो लाइसिन एक तरह का प्रोटीन है जो एक एसेंशियल Amino Acid है। लाइसिन हमारे शरीर में कैल्शियम एब्जॉर्प्शन के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। ये कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है, जिसकी वजह से कैल्शियम की कमी से बचा जा सकता है। इसके अलावा लाइसिन बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन के लिए भी बहुत ही ज़रूरी होता है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में बहुत सारे विटामिन्स आते हैं, बहुत सारे मिनरल्स आते हैं। इसके अलावा लाइसिन हमें वायरल इन्फेक्शन से भी बचाता है। ये हमारे शरीर में वायरल इन्फेक्शन को एंटर नहीं करने देता है। लाइसिन हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी Amino Acid कहलाता है। ये नॉर्मल ग्रोथ में भी मदद करता है। अगर बच्चों में लाइसिन की कमी हो जाए तो उनका ग्रोथ अच्छे से नहीं हो पाता है। लाइसिन हमारे स्टेमिना को बढ़ाने में भी मदद करता है, हमारे शरीर को एनर्जी प्रोवाइड करता है और एंजाइटी और स्ट्रेस से बचने में भी मदद करता है लाइसिन। लाइसिन में हीलिंग प्रॉपर्टीज होता है, जख्मों को भरने का भी काम करता है। अगर हमारे शरीर में लाइसिन की कमी हो जाए तो हमारे जख्म जल्दी नहीं भरेंगे। लाइसिन हमारे हार्मोन के लिए भी बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों अब आइए बात करते हैं इसमें मौजूद दूसरा न्यूट्रिएंट्स पायरिडॉक्सिन के बारे में। दोस्तों पायरिडॉक्सिन के बारे में जानें तो पायरिडॉक्सिन हमारे नसों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये हमारे नसों को मजबूती प्रदान करता है, हमारे न्यूरॉन सेल्स के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। डिप्रेशन, स्ट्रेस और टेंशन को भी कम करने में मदद करता है और पायरिडॉक्सिन शरीर में खून की कमी को भी पूरा करता है। अगर हमारे शरीर में पायरिडॉक्सिन की कमी हो जाए तो हमें कमज़ोरी भी फील होती है, या हमें एनर्जी की कमी भी महसूस होती है। दोस्तों इसके बाद जानते हैं नाइसिनामाइड के बारे में। दोस्तों नियासिनामाइड हमारे शरीर के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट विटामिन कहलाता है। नियासिनामाइड मतलब विटामिन बी थ्री। नियासिनामाइड या vitamin B three cholesterol level को कंट्रोल में रखता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। दोस्तों नियासिनामाइड ब्रेन को प्रॉपर फंक्शन करने में भी मदद करता है। इसके साथ साथ नियासिनामाइड स्किन हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। यह हमारे स्किन टेक्सचर को इम्प्रूव करने में भी मदद करता है और हमारे नसों के लिए भी नियासिनामाइड बहुत अच्छा होता है। साथ ही साथ नियासिनामाइड खून की कमी को पूरा करता है और नियासिनामाइड हमारे दिमाग के लिए भी बहुत अच्छा होता है। साथ ही साथ नियासिनामाइड हमारे एनर्जी को बूस्ट करने में भी मदद करता है, कमज़ोरी को दूर करता है। दोस्तों अब आइए बात करते हैं Lysatone Plus Syrup का नेक्स्ट इंग्रेडिएंट सियानोकोबालामाइन के बारे में, मतलब विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में। दोस्तों विटामिन बी ट्वेल्व खून की कमी को पूरा करता है, नसों की मजबूती के लिए भी दिया जाने वाला विटामिन है विटामिन बी ट्वेल्व। जिन्हें हाथ पैर में झनझनी होती है या हाथ पैर में दर्द की समस्या होती है, जिनकी नसें हमेशा कमज़ोर रहती है, उनके लिए विटामिन बी ट्वेल्व बहुत फ़ायदेमंद है। जिन्हें हमेशा मसल्स पेन की समस्या रहती है, उनके लिए भी विटामिन बी ट्वेल्व बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। दोस्तों ये मसल्स वीकनेस को ठीक करने में मदद करता है, मसल्स को स्ट्रांग बनाता है और हमारे मसल्स के लिए, हमारे हड्डियों के लिए और हमारे नसों के लिए भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट विटामिन कहलाता है विटामिन बी ट्वेल्व। दोस्तों विटामिन बी ट्वेल्व थकान लगना, कमज़ोरी लगना, तनाव महसूस होना जैसी समस्याओं में बहुत ही राहत देता है। विटामिन बी ट्वेल्व दिमाग की नसों के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। ये हमारे याददाश्त को बढ़ाता है, हमारी कंसंट्रेशन पावर को बढ़ाता है विटामिन बी ट्वेल्व। दोस्तों अब आइए बात करते हैं Lysatone Plus Syrup का नेक्स्ट इंग्रेडिएंट डी पैंथेनॉल के बारे में। डी पैंथेनॉल या vitamin B five digestive system को सही रखता है। दोस्तों विटामिन बी फाइव लीवर के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है और रेड ब्लड सेल्स के थ्रू ये पूरे शरीर में ऑक्सीजन सप्लाई करने में भी मदद करता है, स्टेमिना बढ़ाने में भी मदद करता है विटामिन बी फाइव या डी पैंथेनॉल। दोस्तों डी पैंथेनॉल सेक्सुअल हार्मोन को भी बढ़ाने में मदद करता है। दोस्तों अब आइए बात करते हैं लास्ट इंग्रेडिएंट जिंक के बारे में। दोस्तों जिंक के बारे में जानें तो जिंक एक ट्रेस एलिमेंट है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। जिंक इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में बहुत ही अच्छा काम करता है। ये हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, पार्टिकुलर इम्यून सिस्टम को स्टिमुलेट करने का काम करता है, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करके इन्फ्लेमेशन कम करने में मदद करता है, हमारे हार्ट के लिए हार्ट डिजीज़ के ख़तरे को कम करता है, कैंसर से बचाता है, और मेंटल प्रॉब्लम में भी ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है, काम करता है, हमें मानसिक बीमारी से बचा कर रखता है। दोस्तों जिंक के बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन से हमारे शरीर को बचाता है। इसके अलावा जिंक एज रिलेटेड डिजीज़ के ख़तरे को भी कम करता है। बढ़ती उम्र के कारण होने वाली जो भी ऑटो इम्यून डिजीज़ होती है या ऑटो इम्यून डिजीज़ होने का ख़तरा अगर हमारे शरीर को है तो जिंक उस खतरे को कम करने में मदद करता है। दोस्तों जिंक हमारे शरीर में इम्यून रिस्पॉन्स को इम्प्रूव करता है, जिससे हमारे शरीर को इन्फेक्शन से बचने में मदद मिलती है और हमारा शरीर बीमारियों से लड़ने में सक्षम हो पाता है। अगर हमारे शरीर में जिंक की कमी हो जाए तो डायरिया होना, इम्यूनिटी का कमज़ोर होना, बालों का झड़ना, स्किन का ड्राई हो जाना, भूख ना लगना, मूड का चिड़चिड़ा रहना या हमें अंदर से कमज़ोरी महसूस होना जैसी समस्या हो सकती है। दोस्तों अगर हम बात करें Lysatone Plus Syrup के बारे में तो Lysatone Plus Syrup एक मल्टी न्यूट्रिएंट सिरप है जो हमारे शरीर में विटामिन की कमी के साथ साथ Amino Acid की कमी को भी पूरा करता है, जिंक की कमी को भी पूरा कर सकता है। इन सारे इंग्रेडिएंट्स या मल्टीविटामिन के जो भी मैंने आपको फ़ायदे बताए हैं, ये सारे फ़ायदे Lysatone Plus Syrup लेने से हो सकता है। दोस्तों Lysatone Syrup जिन्हें कमज़ोरी लग रही है या जिन्हें पोषक तत्वों की कमी है तो वो ये सिरप ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे ये सिरप लेने से पहले आपको डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों अब आइए बात करते हैं अगर हम Lysatone Plus Syrup लेते हैं तो इसका क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। दोस्तों Lysatone Plus Syrup लेने पर पेट में दर्द होना, नोज़िया या वॉमिटिंग जैसा फील होना, जी मिचलाना या उल्टी लगना, उल्टी होना या फिर डायरिया होने जैसी समस्या हो सकती है। अगर आप Lysatone Plus Syrup लेते हैं और इनमें से किसी एक तरह का साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे तो तुरंत Lysatone Plus Syrup लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर के पास जाएं। तो दोस्तों ये तो था Lysatone Plus Syrup के बारे में जानकारी। आपको मेरी ये जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।